अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Sadia Uzair. Welcome back to Sadia Uzair's Kitchen. आज मैं आपके साथ आलू से बनने वाले एक बहुत ही क्रिस्पी स्नैक की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और टेस्ट इसका एक बहुत ही अच्छे और crispy french fries की तरह का है, बल्कि यूँ कहें कि उससे भी कहीं ज़्यादा अच्छा है क्योंकि इसमें हम स्पाइसेस और फ्लेवर्स ऐड करेंगे। और इसके अलावा फ्राई होने के बाद ये स्नैक बिल्कुल भी सॉफ्ट या सॉगी नहीं होते, बल्कि इसी तरह से क्रिस्पी ही रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम या आधा किलो आलू लिए थे, जिनको इस तरह से क्यूब्स में काट कर बॉयल कर लिया है। क्यूब्स में काट कर आलू को बॉयल करने से इसमें जो एक्स्ट्रा स्टार्च होता है वो निकल जाता है। अब इनको हम इस तरह से एक स्टेनर की मदद से मैश करेंगे, क्योंकि इनको हमें बिल्कुल पेस्ट की तरह मैश करना है, कोई भी गुठली या चंक ना रहे इसमें। इस तरह से थोड़े-थोड़े आलू स्टेनर में डालते रहेंगे और इनको मैश करते रहेंगे। मैश करने के बाद अब इसमें हम कुछ मज़ीद INGREDIENTS ऐड करेंगे। आधा चाय का चम्मच garlic powder, 80 ग्राम इसमें corn flour शामिल करेंगे, जो कि लेवल करके मेजरमेंट वाले तकरीबन 10 टेबल स्पून्स हैं। 2 खाने के चम्मच चावल का आटा, आधा चाय का चम्मच काली मिर्च का पाउडर, तीन चौथाई teaspoon या हस्ब ज़ायका नमक, बारीक कटा हुआ हरा धनिया 1 से 1.5 tablespoon और एक अंडा इसमें शामिल करेंगे। अब इन तमाम चीज़ों को हाथ के साथ आलू में बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरह से बहुत अच्छे से बिल्कुल डो की तरह इसकी मिक्सिंग करेंगे ताकि सारी चीज़ें बहुत अच्छे से कंबाइन हो जाएं। मिक्स करने के बाद इसमें शामिल करेंगे 1 खाने का चम्मच oil, और oil को भी इस तरह से हाथ से इस मिक्सचर में बहुत अच्छे से मिक्स करना है। यहाँ पर स्नैक बनाने के लिए अब जो हमारा मिक्सर है वो बिल्कुल रेडी है और इसे स्नैक बनाने के लिए या इसको फ्राई करने के लिए मिक्सर को मैंने इस तरह से एक पाइपिंग बैग में डाल लिया है। अब इस तरह से ये मिक्सर oil में डालते जाएंगे और एक सीज़र या नाइफ़ की मदद से इसको कट करते जाएंगे। पाइपिंग बैग में मैंने स्टार नोज़ल लगाई है ताकि स्नैक की बहुत अच्छी सी लुक आए। तो कढ़ाई में जितनी भी स्पेस या जगह थी मैंने इसमें आलू का मिक्सचर शामिल कर दिया है। इसको हमें बिल्कुल भी ओवरलोड नहीं करना। अब इन्हें हम मीडियम या मीडियम लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे ताकि ये बहुत ही क्रिस्पी बने। ज़्यादा तेज़ आंच पर हमें इनको फ्राई नहीं करना। तो फ्राई होने के बाद आप देखें इनके ऊपर कितना अच्छा सा कलर आ गया है और ये स्नैक बहुत ही क्रिस्पी भी बनता है। अगर आपको crispy french fries पसंद है तो स्नैक की ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी, क्योंकि फ्राई होने के बाद ये क्रिस्पी ही रहते हैं, सॉफ्ट या सॉगी नहीं होते। तो ट्राई कीजिएगा, बहुत ही सिंपल और आसान सी रेसिपी है। ट्राई करने के बाद अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेरे साथ शेयर कीजिएगा। वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।